जमुर कठुवारे सेना गाडिको आतोंके आक्रमान हमलारे पांच जोन जबान सही दोईच्छन्ती सेपरी गुली बिनी मेरे छो जोन आतों जणा पड़ीची सुचना अनुसारे सेना र गाडियु परकु टार्गेड कर्थीले आतोंके जवुकिरे पांच जबान गुरुतर आतों जबान सही दोईच्छन्ती दिन धरी घाटिरे सेना आतोंक बादी मद्यरे गुली बिनी मेरे लुची रोईती बाद छो जबान आतोंक बादी इंकु निपात करा जेए छुए। Time has come that we have to see the danger in the face and realize that these are not odd incidents. They are continuously going on for some times as if Pakistan is trying to prove, our enemy is trying to prove that they can, they are capable and they can do everything. Question is, we have to take that step in which their action is limited in the beginning only and curtailed. We don't have wait for reaction. We don't wait for them to come into our homes and attack us and then we react. मेरा सिम्पल सीधा सवाल, आप रक्षात्मा को के क्यों लड़ रहे हो? चार साल से सीस फायर दिया हुआ है पाकिस्तान को, सीस फायर क्यों? अब समय आगया है हिसाब कि इनको ऐसी मार लगाई जाए कि ये कई सचटी का दूद याद आ जाए. और हमारी फौज कर सकती है. बशरते कि आप उसको बोले कि नहीं सिर्फ राइफल से लड़ोंगे. भारी हत्यार इस्तमाल क्यों नहीं करेंगे? वो रिपब्लिक दे परेट के लिए? मेरा विश्वास है कि अगर सरकार हमारी सेना के हाथ खोल दे, खोल दे हाथ, वो दिखाएगी आपको वो क्या कर सकती है. दिखाएगी आपको वो लाइन ओफ कंट्रोल के पार क्या कर सकती है. यह अटाक इंटरनेशनल बर्डर के पार हुआ है. अब हमको पार जाके मारना पड़ेगा साब, पाकिस्तानी फौज की लाशें बिचानी पड़ेगी ताकि पंजाब में मातम मने.